आज हम लोग डिस्कस करेंगे Letrozole tablet के बारे में, जिसका यूज़ pregnancy कंसीव कराने के लिए होता है। मतलब कि जिन लोगों को pregnancy कंसीव नहीं होती है उन लोगों में ovulation इंडक्शन में इस टैबलेट का यूज़ होता है। तो इस video में हम लोग डिस्कस करेंगे कि Letrozole tablet की मैक्सिमम डोज आप कितनी ले सकते हो, कितने अटैम्प्ट आप मैक्सिमम ले सकते हो, इसकी जो डोज है और इसको कैसे यूज़ करना होता है, अंडा किस दिन रिलीज़ होगा और आपको pregnancy के लिए किन दिनों पर ट्राई करना होता है, pregnancy टेस्ट आप कब करोगे, अगला पीरियड साइकिल कब आएगा और इन tablets के क्या ज़्यादा side effects होते हैं। इन सभी बातों को हम लोग एक एक करके इस video में डिस्कस करेंगे। मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर और बिना किसी देरी के आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको pregnancy कंसीव नहीं हो रही है तो letrozole को अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी की कंडीशन में यूज़ किया जाता है। अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी एक ऐसी कंडीशन है जहां पर दोनों ही कपल्स की रिपोर्ट नॉर्मल आती है और दोनों ही कपल्स pregnancy के लिए काफ़ी टाइम से ट्राई कर रहे हैं, लेकिन उनको pregnancy कंसीव नहीं हो रही है। ऐसी कंडीशन में हम लोग क्लोमीफेन टैबलेट को यूज़ करते हैं। अगर क्लोमीफेन टैबलेट का रिस्पॉन्स अच्छा नहीं मिलता है तो फिर हम लोग Letrozole tablet एडवाइज़ करते हैं। वहीं जो दूसरी कंडीशन है Letrozole tablet को यूज़ करने में, वो है pcod और pcos के पेशेंट के साथ में, जहां पर फीमेल्स का जो पीरियड साइकिल है वो इरेगुलर हो जाता है और ovulation मतलब कि अंडा किस दिन रिलीज़ होगा वो कोई आइडिया नहीं रहता है। तो इन tablets को यूज़ करने पे हमें पता लग जाता है कि अंडा किस दिन रिलीज़ होगा, किस दिन फूटेगा और उस दिन के अराउंड हम लोग जो कपल्स हैं उनको एडवाइस देते हैं कि इस दिन आप रिलेशन बनाएं ताकि आपको pregnancy कंसीव करने के चांसेस मैक्सिमम हो जाएं। तो भाई सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि जो Letrozole tablet है ये कैसे हेल्प करती है हमें ovulation इंडक्शन में या फिर pregnancy कंसीव कराने के लिए। तो जो Letrozole tablet है ये aromatase inhibitor होती है, मतलब कि एक फीमेल हार्मोन होता है estrogen, और यूजली जब pcod या pcos की कंडीशन होती है तो estrogen का जो लेवल है वो काफ़ी हाई रहता है। हाई लेवल रहने के कारण जो अंडेदानी जो ओवरी होती है उसमें सारे अंडे मैच्योर होने लगते हैं एक साथ में। एक अंडा रिलीज़ होना होता है लेकिन एक अंडा रिलीज़ नहीं होता क्योंकि जो estrogen है उसका लेवल हाई रहता है। तो जब हम लोग ये टैबलेट पेशेंट को एडवाइस करते हैं लेने के लिए तो ये टैबलेट estrogen के लेवल को कम करती है। जब estrogen का लेवल कम रहता है तो फीमेल के ब्रेन में पिट्यूटरी ग्लैंड होता है, उसको सिग्नल मिलता है कि भाई जो ईस्ट्रोजन है उसका लेवल तो कम है, और फिर वो फोलिकल्स जो अंडा है उसको मैच्योर करने के लिए एक हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है जिसको एफएसएच बोलते हैं। तो जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वो एफएसएच को रिलीज करना स्टार्ट करता है और फिर ओवरी को सिग्नल मिलता है कि भाई एफएसएच बनना स्टार्ट हो गया है, और ओवरी फिर जो एग है उसको मैच्योर करना स्टार्ट करती है, मतलब कि बड़ा करना स्टार्ट करती है। तो ऐसी ये टैबलेट काम करती है। आगे गाइज हम लोग डिस्कस करते हैं कि इसकी जो डोज है वो क्या होती है और आपको कैसे ये टैबलेट यूज़ करनी होती है। तो देखिए, यूजली हम लोग इस टैबलेट की डोज 2.5 mg से स्टार्ट करते हैं अगर आपका ये फर्स्ट अटेम्प्ट है, ठीक है, पहली बार यूज़ कर रहे हो तो 2.5 mg से स्टार्ट होती है। अगर पहली बारी में आपको कंसीव नहीं होता है तो आपकी डोज बढ़ाई जा सकती है, 5 mg की जा सकती है। अगर सेकंड अटेम्प्ट में भी आपको कंसीव नहीं होता तो मैक्सिमम डोज 7.5 mg की होती है और सिंगल टैबलेट आपको पर डे लेनी होती है और 5 दिन का इस टैबलेट का कोर्स होता है। आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि इन टैबलेट्स को पीरियड साइकिल के कौन से डे पर स्टार्ट करना होता है। तो देखिए, दो टाइप के पीरियड साइकिल होते हैं जब आप इन टैबलेट्स को लेते हो। पहला तो होता है नेचुरल पीरियड साइकिल और दूसरा होता है जब आपको दवाइयों के माध्यम से पीरियड्स आ रहे हों। तो पीरियड्स आपको कोई से भी आ रहे हों, आपको ये जो टैबलेट है वो डे सेकंड पर स्टार्ट करनी होती है। कभी-कभी डॉक्टर आपकी कंडीशन के हिसाब से इस टैबलेट को डे सेकंड से डे सेवन्थ के बीच में भी स्टार्ट कर सकती हैं, लेकिन जो आइडियल टाइम है वो सेकंड डे का होता है, क्योंकि दूसरे दिन से जो ईस्ट्रोजन का लेवल है वो हाई होने लगता है। तो जितनी जल्दी आप इन टैबलेट्स को लेना स्टार्ट करोगे आपको इन टैबलेट्स का रिजल्ट जो है काफ़ी अच्छा मिलेगा। आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि इसको किस टाइम पर लेना होता है 24 आवर्स में। तो जो सबसे बेस्ट टाइम है वो रात को सोने से पहले का माना जाता है, लेकिन अगर आप रात को सोने से पहले नहीं ले सकते हो तो आप कम से कम 24 आवर्स का गैप रखेंगे और आप दिन में किसी भी टाइम इन टैबलेट्स को लेना स्टार्ट कर सकते हो। आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि इन टैबलेट्स को लेने के बाद आपको ओव्यूलेशन कब होगा और आपको कब रिलेशन बनाना है ताकि आप pregnancy कंसीव कर सकें। तो सपोज करो कि आपको जो पीरियड्स हैं वो किसी भी मंथ की पहली तारीख को आए, 6 तारीख तक आपने इन टैबलेट्स का कोर्स पूरा कर लिया, तो आपको जब ये कोर्स पूरा हो जाता है तो आपको ओव्यूलेशन लगभग 5 दिन से 10 दिन के बीच में हो जाता है। इस ओव्यूलेशन को पता करने के लिए दो तरीके होते हैं। आप मार्केट में जाके एलएच कार्ड को परचेज कर सकते हो जिससे आप ओव्यूलेशन को डिटेक्ट कर सकते हो। ये जो ओव्यूलेशन को पता करने वाले टेस्ट कार्ड हैं ये सेम वैसे ही वर्क करते हैं जैसे यूरिन pregnancy टेस्ट कार्ड करते हैं। इसमें आपको यूरिन की ड्रॉप्स डालनी होती है। जो usually urine pregnancy test card हैं वो सुबह खाली पेट यूज़ करनी होते हैं, लेकिन जो ओव्यूलेशन टेस्ट कार्ड हैं वो दोपहर के समय यूज़ करने होते हैं। दूसरा तरीका होता है फॉलिकुलर मॉनिटरिंग कराने का, जो कि अल्ट्रासाउंड की तरह ही होता है। अल्ट्रासाउंड सेंटर में जाके या किसी भी गायनोकोलॉजिस्ट के पास जाके आप फॉलिकुलर स्टडी करा सकते हो। उसमें भी डॉक्टर देखते हैं कि आपके जो एग का साइज़ है, जो फोलिकुलर साइज़ है वो कितना है और किस दिन वो फूटेगा, किस दिन एग रिलीज़ होगा। जो आइडियल टाइम होता है फूटने का एग को, वो फोलिकुलर का होता है 18 से 20 mm तक। अगर 18 से 20 mm तक फोलिकुलर का साइज़ बढ़ जाता है, हो जाता है, तो उसके रप्चर होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाते हैं। तो आप देखते रहना, अगर आप फॉलिकुलर मॉनिटरिंग करा रहे हैं, अगर आपका जो एग का साइज़ है, जो फॉलिकुलर साइज़ है वो 18 से 20 mm तक हो जाता है तो उन्हीं दिनों के आसपास आपको रिलेशन बनाना होता है। और अगर आप दोनों ही मेथड यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, जैसे अगर आप ओव्यूलेशन टेस्ट कार्ड भी परचेज़ नहीं कर सकते या फिर फॉलिकुलर मॉनिटरिंग भी आप नहीं करवा सकते हो, तो आपको सिंपली आपके जो पीरियड अगर आपको पहली तारीख को स्टार्ट हुए हैं तो आपको डे 11 से लेके डे 20 तक रिलेशन बनाना है। रिलेशन बनाते समय या तो आप डेली रिलेशन बनाएं या फिर एक दिन छोड़ के बनाएं, लेकिन आपको दो दिन का गैप नहीं रखना है। आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि यूरिन pregnancy टेस्ट कब करना होता है। तो देखिए, जैसा मैंने आपको बताया कि ये अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी की कंडीशन में भी टैबलेट्स यूज़ होती है, जिसमें पीरियड साइकिल रेगुलर होती हैं। तो जब आप इन टैबलेट्स को यूज़ करोगे और यूज़ करने के बाद ये जो पूरा प्रोसेस था जब आपका प्रॉपरली कंप्लीट हो जाएगा और जब आपकी नेक्स्ट पीरियड की डेट एक्सपेक्टेड होगी, तो अगर आपको कंसीव हुआ तो आपको पीरियड्स जो हैं वो टाइम पर नहीं आएंगे। ऐसी कंडीशन में जब आपकी पीरियड साइकिल की डेट मिस हो जाए और पाँच दिन एक्स्ट्रा हो जाएं तो आपको यूरिन pregnancy टेस्ट करना होता है। दूसरी कंडीशन होती है pcod, pcos के पेशेंट के साथ में, जहां पर हम लोग pregnancy को सपोर्ट करने के लिए एडिशनल हार्मोनल मेडिकेशन देते हैं जो कि ओव्यूलेशन इंडक्शन में यूज़ होती हैं, जैसे मैप्रेट, डेवरी, रेजिस्ट्रोन 10 mg की टैबलेट या फिर डुफेस्टोन या फिर प्रोजेस्ट्रोन की पैसरीज या फिर सॉफ्ट जेल आते हैं। तो आपको इनका कोर्स जो है 16 से 26 तक करना होता है और जब आप इन मेडिकेशंस का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो तो पाँच दिन के बाद आप यूरिन pregnancy टेस्ट करके कंफर्म कर सकते हो कि आपको pregnancy हुई है कि नहीं हुई है। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना आप कि कभी-कभी हम लोग सोलहवें दिन के आसपास में आपको इंजेक्शन लगाते हैं, जिसे एचसीजी का इंजेक्शन बोला जाता है। अगर आपको इंजेक्शन लगाया गया है तो फिर आपको अल्ट्रासाउंड कराना बेटर रहता है, क्योंकि जो यूरिन pregnancy टेस्ट है या फिर आप अगर वाया ब्लड टेस्ट कराते हो तो वो आपको फॉल्स पॉजिटिव रिजल्ट दे सकता है। आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि इन टैबलेट्स के कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो अगर आपने ओव्यूलेशन इंडक्शन में इन टैबलेट्स का यूज़ किया है, जो कि फाइव डेज़ का कोर्स होता है, तो इन टैबलेट्स के बहुत ही कम साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं, लेकिन स्टिल होते हैं क्योंकि हर मेडिसिन के कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो इन टैबलेट्स के भी आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट्स मिलेंगे, जैसे आपको पसीना आ सकता है, थकान महसूस हो सकती है, उल्टी जी कच्चा हो सकता है, आपको स्पॉटिंग हो सकती है और आपको हेडेक हो सकता है, आपको प्यास लग सकती है।
तो ये इन टैबलेट्स के कुछ माइनर से साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो कि अप्रोक्स एक हफ़्ता या दो हफ़्ता रह सकते हैं। दूसरी तरफ अगर आप इन टैबलेट्स को बारी बारी यूज़ कर रहे हो, पर मंथ यूज़ कर रहे हो, तो इन टैबलेट्स के कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। प्रीवियस साइड इफ़ेक्ट्स के साथ में आपका जो कोलेस्ट्रॉल लेवल है वो बढ़ जाता है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, आपका जो कैल्शियम लेवल है वो कम हो जाता है, जिससे बोन्स डेंसिटी कम हो जाती है। दूसरा इम्पैक्ट पड़ता है आपके ओवरियन रिजर्व रिजर्व पर, और जिसे एएमएच बोला जाता है, उसका लेवल कम हो जाता है। तो हमेशा आप ये ट्राई करें कि आप खुद से इन टैबलेट्स को मत लें, हमेशा डॉक्टर की एडवाइस से ही इन टैबलेट्स को आप लें। आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि मैक्सिमम आप कितने अटेम्प्ट्स इन टैबलेट्स के साथ ले सकते हो। तो मैक्सिमम चार अटेम्प्ट्स आप इन टैबलेट्स के साथ में ले सकते हो, मतलब कि चार मंथ तक आप इन टैबलेट्स को ले सकते हो। अगर कंसीव नहीं आता है तो फिर आप अपने नियरेस्ट गायनोकोलॉजिस्ट या डॉक्टर से एडवाइस कर सकते हो। अगर मुझसे आपने डायरेक्ट कंसल्ट करना है व्हाट्सएप के थ्रू तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हो, सारी डिटेल्स आपको वहीं मिल जाएगी। और एक गाइस स्पेशल नोट मेरी तरफ से ये है कि जब भी आप Letrozole का कोर्स स्टार्ट करोगे तो एक मंथ पहले आपको विटामिन बी नाइन मतलब कि फोलिक एसिड स्टार्ट करना है। फोलिक एसिड मतलब कि विटामिन बी नाइन कंसीव कराने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और बेबी के डेवलपमेंट में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसके साथ जैसा कि मैंने आपको बताया कि Letrozole का एक साइड इफेक्ट कैल्शियम की डेफिशिएंसी कराना भी है, तो आपको इन टैबलेट्स के साथ में calcium plus vitamin D three लेना ज़रूरी होता है। मैं आपको बता दूं कि जो कैल्शियम है वो pregnancy की पूरी जर्नी में बहुत इंपॉर्टेंट होता है सप्लीमेंट, और ये आपकी pregnancy को सपोर्ट तो करता ही है, साथ ही अगर आप calcium plus vitamin D three लेते हैं तो इससे आपकी फर्टिलिटी बहुत इंक्रीज होती है और pregnancy कंसीव करने के चांसेस मैक्सिमम हो जाते हैं। इसके साथ मैं आपको मेरी साइड से बेस्ट विशेस दूंगा ताकि आप जल्दी से जल्दी कंसीव कर सकें। अगर आपको कंसीव होता है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। तो आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। यहाँ तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.